नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है fireboltt lumos smartwatch जो हाल ही में लॉन्च हुई है अमेजोन पे और आपको मिलती है 1499 में। तो स्पेक्स और फीचर्स के हिसाब से जो इसकी प्राइस है काफी बढ़िया है। और ये है लक्स कलेक्शन एडिशन, मतलब कि इसमें आपको मिलते हैं स्टेनलेस स्टील के बैंड। ये है कॉलिंग स्मार्ट वॉच जिसकी कॉलिंग रेंज है 10 मीटर, मतलब कि आपके स्मार्ट वॉच और फोन के बीच में 10 मीटर या उससे कम का डिस्टेंस होगा तभी आपकी वॉच में कॉलिंग का फीचर काम करेगा। इसके अलावा इसमें है 1.91 इंच का LCD display, 100 plus workout mode, 150 plus watch faces, heart rate, SpO2 and sleep tracker, voice assistant, camera and music control. और ये है IP67 water and dust resistant, मतलब कि आप इसे पानी में 1 मीटर गहरे तक आधे घंटे के लिए यूज कर पाओगे। बात करते हैं स्मार्ट वॉच के फिजिकल ओवरव्यू की, तो स्मार्ट वॉच दिखने में प्रीमियम लगती है क्योंकि इसमें आपको मिलती है मेटल बॉडी, जो केस है इसका ये है स्टेनलेस स्टील का और इसके बैंड है वो भी स्टेनलेस स्टील के है। ये जो स्ट्रैप्स है 22 mm के हैं और यहाँ पे साइड में है क्राउन बटन जिसपे आप प्रेस भी कर सकते हो और इसे रोटेट भी कर सकते हो। उसी के नीचे है एक माइक और इस साइड में है स्पीकर। और बैक की बात करेंगे तो बैक में है 2 pin charging slot, SpO2 and heart rate sensor. और अच्छी बात यह है कि आप घर बैठे ही स्ट्रैप के लेंथ को एडजस्ट कर सकते हो क्योंकि बॉक्स में आपको मिलता है ये स्ट्रैप टूल। तो इस टूल के जरिए आप लिंक्स को रिमूव कर सकते हो और अपने हिसाब से जो लेंथ है स्ट्रैप की उसे एडजस्ट कर सकते हो। बात करते हैं बैटरी और चार्जिंग की, तो चार्जिंग करने के लिए आपको दिया जाता है ये मैग्नेटिक चार्जिंग केबल। तो आपको इसे अटैच करके इस तरीके से चार्ज करना है। आप देख पाओगे ये अटैच हो जाता है मैग्नेटिकली। इसमें है 230 mAh की बैटरी। इसे फुल चार्ज करने के लिए आपको लगेंगे 2 आवर, आपको मिलेगा 7 डेज का बैटरी बैकअप। लेकिन अगर आप कॉलिंग का यूज करोगे तो आपको मिलेगा 2 से 3 दिन का बैटरी बैकअप। चार्जिंग करने के लिए आप 5 वोल्ट या 10 वोल्ट का चार्जिंग अडाप्टर यूज कर सकते हो। जितना स्लो चार्जर आप यूज करोगे उतना बेहतर होता है स्मार्ट वॉच की बैटरी लाइफ के लिए लॉन्ग रन में। या आप अपने पीसी या लैपटॉप में जो USB port होता है उससे भी चार्जिंग कर सकते हो। आप अपने पावर बैंक से भी इस स्मार्ट वॉच को चार्ज कर सकते हो। इस स्मार्ट वॉच को फर्स्ट टाइम यूज करने से पहले आपको इसे फुल चार्ज करना है ताकि आपको फर्स्ट टाइम से ही अच्छा बैटरी बैकअप मिले। तो मैंने इसे फुल चार्ज कर लिया, मैं करूंगा इसे स्विच ऑन। तो आपको बटन पे लॉन्ग प्रेस करना है। जब लोगो दिखाई देगा तब आपको अपनी उंगली रिलीज कर देनी है। तो स्मार्ट वॉच हो चुकी है स्विच ऑन। अब हम करेंगे इसकी पेयरिंग अपने स्मार्टफोन के साथ। इस स्मार्ट वॉच को अपने फोन के साथ पेयर करने के लिए आपको अपने फोन में प्ले स्टोर में जाकर इसे आपको डाउनलोड करना है, जिसका नाम है दाफिट। दाफिट इसे आपको डाउनलोड कीजिए। आपको इसे करना है ओपन। आपको अपना जेंडर सेट करना है मेल फीमेल। आपकी बर्थडे सेट कीजिए। इसके बाद आपकी हाइट सेंटीमीटर में और आपका वेट केजी में सेट कीजिए। डन कीजिए, अलाउ कीजिए। ऊपर में यहाँ पे लिखा होगा ऐड डिवाइस, आपको इस पर टैप करना है। वाइल यूजिंग the app पे टैप कीजिए, अलाउ कीजिए, फिर से अलाउ कीजिए ताकि आपके फोन में ब्लूटूथ ऑन हो जाए। फिर यहाँ पे आपको शो करेगा BSW005, आपको उस पर टैप करना है। डन पे टैप कीजिए, कंटिन्यू।
फिर आपको जाना है डिवाइस के टैब में। फिर यहाँ पे आपको शो होगा बैटरी लेवल, मतलब कि समझ जाना कि आपकी जो वॉच है स्मार्टफोन के साथ सक्सेसफुली पेयर हो चुकी है। कॉलिंग का फीचर अभी तक ऑन नहीं हुआ है, तो उसे ऑन करने के लिए आपको जाना है अपने फोन के बीटी सेटिंग्स में, बी पे लॉन्ग टैप कीजिए और फिर आपको अपने फोन में जाना है। यहाँ पे होगा Control Center में कॉलिंग का बटन, आपको कॉल के बटन पे टैप करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे फिर से स्कैन करना है। यहाँ पे शो होगा BSW005 audio, उस पर टैप कीजिए, पेयर कीजिए। इसके बाद आपके वॉच में कॉलिंग का फीचर ऑन हो चुका है, आप देख सकते हो connected for calls and audio. Back जाइए ऐप में और यहाँ पे अब आपको सबसे पहले मिलेगा ऑप्शन वॉच फेस को चेंज करने का, डाउनलोड करने का ऑप्शन। तो आप यहाँ से वन टैप में वॉच फेस को चेंज कर सकते हो। आपको इस तरीके से टैप करना है वॉच फेस को चेंज करने के लिए, आप देख सकते हो। अगर आपको डाउनलोड करना है तो यहाँ पे है फेस गैलरी, प्लस के साइन पे टैप कीजिए। तो यहाँ पे आपको मिलते हैं टोटल 150 प्लस वॉच फेसेस और यहाँ पे है अलग अलग कैटेगरी जैसे कि recommended, art, funny, colourful, modern, classic और एक्टिविटी। सभी वॉच फेस को एक साथ देखने के लिए आपको जाना है न्यू वॉच फेस पे, इस पे टैप कीजिए। तो आपको जिस किसी वॉच फेस को डाउनलोड करना है आपको इस पर टैप करना है। मैं एक ऐसे वॉच फेस को डाउनलोड करना चाहूंगा जिसमें बैटरी लेवल भी शो करे परसेंट में। तो ये रहा वॉच फेस, मैं इस पर टैप करूंगा और करूंगा अप्लाई। तो इस तरीके से आप किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो। जो वॉच फेस है अप्लाई हो चुका है, आप देख सकते हो। अगर आपको अपनी खुद की फोटो सेट करनी है तो आप वो भी कर सकते हो। आपको मिलेगा वॉच फेस नंबर 1 पे एडिट का ऑप्शन, आपको एडिट पे टैप करना है, अलाउ कीजिए। तो आपको स्वाइप करना है, जाना है लास्ट में, यहाँ पे होगा चूज फ्रॉम एल्बम का ऑप्शन, प्लस के साइन पे टैप कीजिए, गैलरी को ओपन कीजिए। जिस किसी फोटो को आपको सेट करना है आपको उस फोटो पे टैप करना है। मुझे सेट करनी है ये फोटो, तो मैं इस पे टैप करूंगा। आप इसे अप या डाउन कर सकते हो अपने हिसाब से। फिर आपको करना है टिक पे टैप। टाइम जो है ऊपर में शो कर रहा है, अगर आप चाहते हो टाइम नीचे शो करे तो यहाँ पे है टाइम पोजीशन, हम करेंगे बिलो मतलब कि नीचे। फिर यहाँ पे है अबो टाइम, बिलो टाइम मतलब कि टाइम के ऊपर और टाइम के नीचे आपको क्या शो करना है। तो मैं चाहता हूँ टाइम के ऊपर शो करे डेट और टाइम के नीचे शो करे स्टेप्स। इस तरीके से आप अपने हिसाब से कोई भी दो चीजों को शो कर पाओगे टाइम के ऊपर नीचे। फिर यहाँ पे है टेक्स्ट का कलर, तो आपको जो कलर चूज करना है चूज कीजिए। फिर आपको करना है सेव। इस तरीके से आप अपने किसी भी फोटो को सेट कर सकते हो वॉच फेस पे। तो जो फोटो है सेट हो चुकी है, आप देख सकते हो। आप अपनी वॉच में एक साथ 8 वॉच फेस को प्लेस कर सकते हो। हालांकि वॉच फेस नंबर 1 और जो 8 है उन्हीं को आप चेंज कर पाओगे, बाकी वॉच फेस को आप चेंज नहीं कर सकते, बाकी सभी फिक्स होते हैं। आप अपनी वॉच से भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हो। आपको वॉच फेस पे लॉन्ग टैप करना है, फिर आपको इनके बीच में स्विच करना है। चेंज करने के लिए जिस वॉच फेस को सेट करना है उस पर आपको टैप करना है।
इसके आगे है नोटिफिकेशन, तो आपको इसे ओपन करना है। सबसे पहले फोन, तो आपको इसे ऑन करना है, परमिशन को अलाउ कीजिए। इसके बाद है मैसेज मतलब कि SMS, इसे भी ऑन कीजिए, परमिशन को अलाउ कीजिए। और इनमें से आपको कौन कौन से ऐप्स की नोटिफिकेशन रिसीव करनी है आपके स्मार्ट वॉच में, आपको उन ऐप्स को ऑन करना है। इस तरीके से आपको करना है इनेबल, और यहाँ पे होगा दा फीड, इसे ऑन कीजिए, अलाउ कीजिए, बैक जाइए। इसके अलावा व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, अगर आपको सभी ऐप्स की नोटिफिकेशन रिसीव करनी है आपके स्मार्ट वॉच में तो आपको अदर्स को ऑन करना है। लेकिन अगर आप अदर्स को ऑन करोगे तो आपको बैटरी बैकअप कम मिलेगा, इसलिए मैं अदर्स को ऑफ ही रखूंगा। आप देखते हैं अगर आपको कोई भी कॉल आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। तो कॉल आने पे आपको मिलेगा इस तरीके से कॉल का रिमाइंडर, आपकी वॉच में बजेगी रिंगटोन और आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट। यहाँ पे कॉन्टैक्ट का नाम नंबर शो होगा और आपको यहाँ पे मिलेंगे दो ऑप्शन, इस कॉल को एक्सेप्ट करने के लिए और इसे डिक्लाइन करने के लिए। और जो वॉच में रिंगटोन बज रही है आप उसे म्यूट नहीं कर सकते, उसके लिए दो तरीके हैं। हालांकि आपको अपने फोन के वॉल्यूम अप या डाउन पे प्रेस करना है तो जो रिंगटोन होगी म्यूट हो जाएगी आपके वॉच में। इसके अलावा अगर आप स्पीकर को ब्लॉक करोगे तो जो रिंगटोन है म्यूट हो जाएगा। स्पीकर को आपको ब्लॉक करना है इस तरीके से। तो इस वॉच में साइलेंट मोड का ऑप्शन नहीं है, हालांकि इसके लिए है एक तरीका। तो आप ऐसी जगह पे हो जहाँ पे आप नहीं चाहते कि आपकी वॉच में रिंगटोन बजे, तो आपको उस जगह पे क्या करना है, अपनी वॉच में जो कॉलिंग का फीचर है उसे ऑफ करना है। तो अगर आपने कॉल के फीचर को ऑफ कर दिया तो आपको मिलेगा इस तरीके से कॉल का रिमाइंडर, कॉन्टैक्ट का नाम नंबर शो होगा, आपकी वॉच में होगा वाइब्रेशन, अब रिंगटोन नहीं बजेगी। और यहाँ पे आपको मिलते हैं दो ऑप्शन, इस कॉल को डिक्लाइन करने का और ये है इस प्रीव्यू को यहाँ से रिमूव करने का। हालांकि आपके फोन में अभी भी कॉल चल रहा है। हालांकि अगर आपने इस कॉल को रिसीव किया अपने फोन से तो आपको अपनी वॉच में जाना है, कॉल के बटन पे टैप करना है। अब जो कॉल होगा रिसीव होगा आपकी वॉच में। आप देख सकते हो यहाँ पे अब आपको यही पे सुनाई देगा वॉच में। अगर आपने कॉल को रिसीव कर दिया तो आपको यहाँ पे मिलते हैं चार ऑप्शंस। यह है कॉल के वॉल्यूम को एडजस्ट करने का टॉगल, तो आप यहाँ से प्लस माइनस के साइन पे टैप करके कॉल के वॉल्यूम को एडजस्ट कर सकते हो। बाद में है कॉल को स्विच करने का ऑप्शन, तो आप यहाँ से भी कॉल को स्विच कर पाओगे, watch to phone, phone to watch, इस पर टैप करोगे तो कॉल जा चुका है फोन में, वापस टैप करोगे तो फोन आ चुका है वॉच में। फिर यह है माइक को म्यूट करने का ऑप्शन, तो अगर आप माइक को म्यूट करोगे तो सामने वाले को आपकी आवाज़ नहीं जाएगी। और यह है एंड में कॉल को कट करने का ऑप्शन। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी SMS आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। तो SMS आ चुका है। SMS आने पे हालांकि वॉच में डिस्प्ले ऑन नहीं होता, आपकी वॉच में होता है केवल वाइब्रेशन। अगर आपको SMS को देखना हो तो आपको डिस्प्ले को ऑन करना होगा। और ये है SMS, तो ऊपर में शो होगा कॉन्टैक्ट का नाम है नंबर और ये है मैसेज का कंटेंट। और यहाँ पे आप देख पाओगे एक साथ 6 से 7 लाइन। अगर आपने यहाँ पे देखना मिस कर दिया तो आपको जाना है मेन मेनू में, मतलब कि स्वाइप अप करना है और यहाँ पे होगा मैसेज का ऑप्शन, आपको उस पर टैप करना है और यहाँ पे शो करेंगे आपके मैसेज। आपको ओपन करना है तो ओपन कीजिए टैप करके। तो यहाँ पे हिंदी फॉन्ट सपोर्ट करते हैं लेकिन इमोजी सपोर्ट नहीं करते। और अगर आप चाहो तो सभी को एक साथ कर पाओगे क्लियर। नीचे आपको मिलेगा क्लियर ऑल का बटन सभी को एक साथ क्लियर करने के लिए। दोबारा अगर आपको SMS को ओपन करना हो तो आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, बस करना है स्वाइप और यहाँ पे होगा मैसेज का आइकन, टैप कीजिए, आपके मैसेज यहाँ पे शो करेंगे। अब देखते हैं अगर आपको व्हाट्सएप से कोई भी टेक्स्ट आता है तो कैसे शो करेगा आपकी वॉच में।
तो व्हाट्सएप से टेक्स्ट आ चुका है। जब व्हाट्सएप से टेक्स्ट आता है तब डिस्प्ले ऑन नहीं होता, आपकी वॉच में होता है केवल वाइब्रेशन। डिस्प्ले को आपको ऑन करना होगा। और ये है व्हाट्सएप का टेक्स्ट, आप इस तरीके से उसे रीड कर पाओगे। अगर यहाँ पे देखना मिस करते तो कीजिए स्वाइप, और ये है मैसेज का आइकन, आपको इस पर टैप करना है। आपका व्हाट्सएप आइकन या मैसेज यहाँ पे शो करेगा और यहाँ पे आप रीड कर पाओगे 6 से 7 लाइन। और यहाँ पे आप रीड कर पाओगे अपने पिछले 5 मैसेज को। फिर यहाँ पे है Cricket Matches. तो अगर कोई भी क्रिकेट का टूर्नामेंट होता है तो उसके दौरान आपको मिलेंगे लाइव स्कोर आपकी वॉच में, तो आपको इस पे टैप करना है, अलाउ कीजिए। अभी यहाँ पे शो कर रहा है क्रिकेट वर्ल्ड कप जो अभी एंड हो चुका है, लेकिन अगर फ्यूचर में कोई भी मेजर टूर्नामेंट आता है तो उसके लिए यहाँ पे टूर्नामेंट के मैचेस शो करेंगे, जैसे कि यहाँ पे शो कर रहे हैं। तो आप पर्टिकुलर मैच के लिए या फिर पर्टिकुलर टीम के लिए जो स्कोर है उसे इनेबल कर सकते हो, जैसे कि मैंने किया है इंडिया ऑस्ट्रेलिया। तो अगर आप जाओगे सब्सक्रिप्शन में तो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के जो भी मैचेस होंगे यहाँ पे शो करेंगे, आप देख सकते हो। फिर अगर आपको स्कोर का रिमाइंडर चाहिए आपकी वॉच में तो आपको गियर के आइकन पर टैप करना है, मैच स्टार्ट रिमाइंडर, और यह है स्कोर रिमाइंडर, इसे ऑन कीजिए। आगे है Find Device. तो आप इस फीचर के जरिए अपने स्मार्ट वॉच को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपनी वॉच को कहीं पर रख दिया है, आपको नहीं मिल रही है, तो ऐसे में अगर आप इस पर टैप करोगे आपकी वॉच में होंगी दो चीजें, आपकी वॉच का डिस्प्ले ऑन हो जाएगा और आपकी वॉच में होगा वाइब्रेशन। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। आगे है अलार्म, तो आप यहाँ पे एक साथ 3 अलार्म को ऐड कर पाओगे। आपको इस पर टैप करना है, टाइम पे टैप कीजिए, ये है आवर, ये है मिनट, टाइम को सेट कीजिए इस तरीके से। फिर आपको कौन से दिन को इस अलार्म को प्ले करना है उन दिन को चूज कीजिए, फिर कीजिए सेव। और जब भी अलार्म का टाइम आएगा तब आपको मिलेगा अलार्म का रिमाइंडर आपकी वॉच में वाइब्रेशन के साथ। और जो भी अलार्म आप ऐड करोगे यहाँ पे वो देख पाओगे आपकी वॉच में भी। आप वॉच से अलार्म को ऐड नहीं कर सकते। इसके आगे है शटर, तो जैसे मैं इस पर टैप करूंगा और करूंगा वाइल यूजिंग the app, तो मेरे फोन में ओपन होगा कैमरा और मेरी वॉच में ओपन होगा शटर बटन। तो जो शटर है आपको उस पर टैप करना है, आपके फोन में कैप्चर होगी फोटो 3 सेकंड के टाइमर के बाद। तो आप टैप करके या अपनी वॉच को शेक करके फोटो कैप्चर कर सकते हो इस तरीके से। अगर आपको कैमरा को करना है रोटेट तो यहाँ पे है रोटेट कैमरा का ऑप्शन। आगे है फेवरेट कॉन्टैक्ट्स, तो आप अपने चुनिंदा ऐड कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर पाओगे अपने स्मार्ट वॉच में, तो आपको इस पे टैप करना है, ऐड पे टैप कीजिए। तो आपको जो भी कॉन्टैक्ट्स को ऐड करना है उसके सामने होगा नंबर, आपको उस नंबर पे टैप करना है इस तरीके से। फिर आपको वहां पे मिलेगी टिक, तो आप इस तरीके से किसी भी ऐड कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर सकते हो। तो मैंने ऐड कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर दिया है। फिर आपको करना है सेव पे टैप। अगर आपको इनमें से किसी भी कॉन्टैक्ट को रिमूव करना है तो आपको करना है उस कॉन्टैक्ट पे स्वाइप लेफ्ट, आपको मिलेगा माइनस का साइन, उस पर टैप कीजिए रिमूव करने के लिए। और सेव करने के लिए कीजिए डन पे टैप। हालांकि आपको इसमें ऐसा कोई भी नंबर ऐड नहीं करना है जिसमें हैश या स्टार हो। अगर आप कोई भी ऐसा नंबर ऐड करते हो तो आपकी वॉच में ये कॉन्टैक्ट सिंक नहीं होंगे। मान लीजिए आपने यहाँ से किसी को रिमूव कर दिया, फिर से अगर आपको किसी को ऐड करना है तो आपको प्लस के साइन पे टैप करना है ऐड करने के लिए। सेव करने के लिए बैक जाइए।
फिर आगे है अदर्स, इसमें सबसे पहले है Time format. तो आप अपनी वॉच में टाइम को सेट नहीं कर सकते, जो टाइम आपके फोन में शो कर रहा है ऐसे वही टाइम आपकी वॉच में भी शो करेगा। हालांकि आप जो Time format है उसे चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे है दो ऑप्शन, 12 our या फिर 24 आवर। आपको जिस फॉर्मेट में टाइम फॉर्मेट को सेट करना है उस पर टैप कीजिए, डन कीजिए। यूनिट और लैंग्वेज को आपको चेंज नहीं करना है, इन्हें रखना है एज it is. आगे है Auto Lock, मतलब कि स्क्रीन टाइम आउट। तो अगर आपने एक बार अपनी वॉच के डिस्प्ले को ऑन कर दिया तो कितने सेकंड के लिए डिस्प्ले ऑन रहेगा उसे कहते हैं Auto Lock. तो यहाँ पे ऑप्शन है अलग अलग, 5 सेकंड से लेकर 30 सेकंड तक। तो मान लेते हैं मैंने सेट किया है 15 सेकंड, मतलब कि मेरी वॉच में डिस्प्ले 15 सेकंड के लिए ऑन रहेगा, उसके बाद ऑफ हो जाएगा। आगे है Quick View, मतलब कि रेस्ट वेक का फीचर। तो अगर आपने इसे ऑन किया है तो इससे होता क्या है, तो अगर आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ है, अगर आपको डिस्प्ले को ऑन करना हो तो आपको अपनी वॉच को ऊपर की ओर रेस्ट करना है, आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑन हो जाएगा। आगे है कंट्रोल फोन म्यूजिक। तो अगर आप चाहते हो आपके फोन में जो भी म्यूजिक है उसे कंट्रोल करना आपके वॉच के जरिए, तो आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद है DND। तो DND को ऑन करने के लिए आपको सबसे पहले टाइम को सेट करना है, स्टार्ट टाइम एंड टाइम। जो टाइम आप सेट करोगे उस टाइम के दौरान DND काम करेगा। DND काम करेगा मतलब कि आपकी वॉच में कोई भी मैसेज या कॉल शो नहीं करेंगे। इसके अलावा आपकी वॉच में कोई भी साउंड या वाइब्रेशन प्ले नहीं होगा। आगे है Battery Saver Mode. तो अगर आप Battery Saver Mode को ऑन करोगे तो आपकी वॉच में बैटरी आप सेव कर पाओगे। हालांकि अगर आप इसे ऑन करोगे तो आपकी वॉच में होंगी 4 चीजें। आपकी वॉच में कॉलिंग का फीचर काम नहीं करेगा, डिस्प्ले ब्राइटनेस सबसे कम लेवल पे सेट हो जाएगी, वाइब्रेशन काम नहीं करेगा और जो रेस्ट वेक का फीचर है वो भी काम नहीं करेगा। आगे है Weather. तो आपको इसे ऑन करना है और आपको अपनी सिटी यहाँ पे ऐड करनी है। जैसे कि मेरी सिटी है मुंबई, तो मैं टाइप करूंगा मुंबई, मुंबई पे टैप करना है तो मुझे शो करेगा मुंबई का वेदर मेरी वॉच में। ये है ऑटोमेटिक हार्ट रेट मेजरमेंट। तो अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर होता रहे तो आपको इस पर टैप करके टाइमर को सेट करना है। जैसे कि मैंने सेट किया है, मान लेते हैं 20 मिनट, तो मेरी वॉच में अब हर 20 मिनट के बाद हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर होता रहेगा। लेकिन ऐसा करने से बैटरी बैकअप काफी कम मिलेगा आपको, इसलिए अगर आपको बैटरी बैकअप बढ़िया चाहिए तो आपको इसे सेट करना है क्लोज पे, मतलब कि आपकी वॉच में अब ऑटोमेटिक हार्ट रेट मेजर नहीं होगा। आप जब चाहे तब मैन्युअली अपनी वॉच में हार्ट रेट को मेजर कर सकते हो बड़ी आसानी से। फिर ये है Physiological Cycle Reminder. तो अगर आप एक फीमेल हो और अगर आपको अपने पीरियड को ट्रैक करना हुआ तो आपको इसे ऑन करना है। लास्ट टाइम आपको पीरियड कब आया था उसकी डेट आपको यहाँ पे सेट करनी है, डन कीजिए। और लास्ट में है Drink Water Reminder, पानी पीने का रिमाइंडर भी आप सेट कर सकते हो, आपको इसे ऑन करना है। स्टार्ट टाइम सुबह कितने बजे आपको स्टार्ट करना है पानी पीना, तो मैं चाहता हूँ सुबह में स्टार्ट हो जाए 9 बजे, पहला रिमाइंडर। और आपको ऐसा कितनी बार करना है, मैं चाहता हूँ दिन में हो ऐसा 6 बार। और आपको हर कितने घंटे के बाद ऐसा पानी पीने का रिमाइंडर चाहिए, तो मैं चाहता हूँ हर 2 घंटे। तो अब इस तरीके से हर 2 घंटे के बाद 6 बार पानी पीने का रिमाइंडर आएगा आपकी वॉच में। फिर बैक जाइए तो आगे है अपग्रेड, मतलब कि आप यहाँ से अपडेट को चेक कर सकते हो, अगर अवेलेबल होगा तो आप उसे डाउनलोड भी कर सकते हो यहाँ से। अब बात करते हैं Profile Settings की, तो आपको लास्ट वाले टैब पे टैप करना है। प्रोफाइल पे टैप करके आप यहाँ से अपना जेंडर, बर्थडे, हाइट, वेट और जो स्टेप लेंथ है मतलब कि कदमों की लंबाई चेंज कर सकते हो जब चाहे तब यहाँ से इस तरीके से।
फिर यह है गोल, मतलब कि डेली स्टेप गोल। तो डेली आपको कितने स्टेप चलने हैं आप यहाँ से जो अपना डेली स्टेप गोल है चेंज कर सकते हो जब चाहे तब। आगे है बैकग्राउंड ऑपरेशन प्रोटेक्शन गाइड। तो अगर आप चाहते हो आपका जो दा फिट ऐप है वो बैकग्राउंड में ठीक से वर्क करे और जो आपकी वॉच है आपके फोन के साथ बार बार डिस्कनेक्ट ना हो, तो आपको करनी है दो चीजें। आपको इसे ओपन करना है रिसेंट ऐप में और आइकन पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा लॉक this app या कीप ओपन, आपको इस पे टैप करना है, लॉक का आइकन शो करेगा। इसके बाद आपको जाना है ऐप इन्फो में, बैटरी में, और यहाँ पे आपको सेट करना है पहले पे अनरेस्ट्रिक्टेड पे। आगे है Google Fit. तो इस दा फिट ऐप में आपका जो भी एक्टिविटी और हेल्थ डेटा है उसे अगर आपको सिंक करना हुआ आपके गूगल अकाउंट के साथ, तो आपको करना है इस पे टैप और करना है कनेक्ट। अब बात करते हैं होम पेज की, जहां पे आपको शो करेगा आपका आज का एक्टिविटी और वाइटल डेटा। आप स्वाइप करके इसे कर सकते हो रिफ्रेश। सबसे पहले यहाँ पे शो करेगा आपका आज का डेटा, मतलब कि आपके स्टेप्स, डिस्टेंस, कैलोरी, एनर्जी और आपका वर्कआउट टाइम। यहाँ पे शो करेगा आपका स्लीप डेटा। तो अगर आप चाहते हो आपका स्लीप डेटा रिकॉर्ड हो तो आपको सोने के दौरान अपनी वॉच को पहने रखना है। और आप अपनी वॉच में आपका हार्ट रेट और SpO2 जो भी करोगे मेजर, आपको यहाँ पे शो करेगा उसका डेटा। तो हमने इस ऐप के जरिए अपनी वॉच का सेटअप कंप्लीट कर लिया है। अब हम देखेंगे आपको वॉच को कैसे यूज करना है। इस वॉच में आपको मिलती है एक राउंड बटन, जिसपे आप प्रेस भी कर सकते हो और इसे रोटेट भी कर सकते हो। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके प्रेस फंक्शन की। तो होम पेज पे होते हुए अगर आप इस पे प्रेस करोगे तो आप डिस्प्ले को ऑफ या ऑन कर सकते हो, इस तरीके से आप देख सकते हो। अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो, वहां से अगर आपको स्टेप बाय स्टेप बैक जाना हो तो आपको इस पे प्रेस करना है स्टेप बाय स्टेप बैक जाने के लिए। स्टेप बाय स्टेप बैक जाने का और एक तरीका है, आपको इस तरीके से स्वाइप करना है राइट में स्टेप बाय स्टेप बैक जाने के लिए। और होम पेज पे होते हुए अगर आप इस पे लॉन्ग प्रेस करोगे तो आपको मिलेगा पावर मेनू, आपको टिक पे टैप करना है इसे स्विच ऑफ करने के लिए। अब बात करते हैं रोटेट फंक्शन की। तो होम पेज पे होते हुए अगर आप इस पे करोगे रोटेट तो आप जो वॉच फेस है उन्हें चेंज कर सकते हो, इस तरीके से आप देख सकते हो। अगर आप किसी भी मेनू या सेटिंग्स में एंटर करते हो, वहां पे अगर आपको नेविगेट करना है ऊपर या नीचे, तो आप इसके जरिए कर पाओगे। इसे घुमाकर आप देख सकते हो, ऊपर नीचे कर पाओगे मेनू को। होम पेज पे अगर आप करोगे स्वाइप डाउन तो आपको मिलेगा Control Center. यहाँ पे आपको शो करते हैं 6 टोगल्स, ऊपर में है बैटरी लेवल। सबसे पहले है DND का टोगल, तो आप यहाँ से वन टैप में DND को ऑन ऑफ कर सकते हो इस तरीके से। अगर आपने DND को ऑन कर दिया तो आपकी वॉच में कोई भी मैसेज या कॉल नहीं आएंगे। इसके अलावा आपकी वॉच में रेस्ट वेक का फीचर काम नहीं करेगा। आगे है ब्राइटनेस को एडजस्ट करने का टोगल, तो आप यहाँ से प्लस माइनस के साइन पे टैप करके ब्राइटनेस को एडजस्ट कर सकते हो इस तरीके से। फिर यहाँ पे टाइमर का शॉर्टकट, तो आप यहाँ से वन टैप में टाइमर को स्टार्ट कर सकते हो इस तरीके से आप देख सकते हो। फिर ये है Camera Shutter, तो अगर आप इस पर टैप करोगे आपके फोन में ओपन होगा कैमरा, लेकिन तभी काम करेगा जब आपके फोन में दा फिट ऐप ओपन होगा, तो उसे ओपन कीजिए। फिर आपको इस पर टैप करना है, आपके फोन में ओपन होगा कैमरा, टैप करोगे तो फिर से अगर आप टैप करोगे या चेक करोगे तो आपके फोन में कैप्चर होगी फोटो।
फिर ये है कॉलिंग के फीचर को ऑन ऑफ करने का टॉगल। तो अगर ये ऑन है मतलब कि आप अपनी वॉच में कॉल को रिसीव कर पाओगे। अगर आपको कॉल को रिसीव नहीं करना है अपनी वॉच में तो आपको इसे ऑफ करना है, रिसीव करना है तो ऑन कीजिए। फिर ये है सेटिंग्स, इसमें सबसे पहले है डिस्प्ले और इसमें पहले है ब्राइटनेस, आप यहाँ से भी एडजस्ट कर सकते हो। आगे है ऑटो स्लीप मतलब कि स्क्रीन टाइम आउट, तो जैसे हमने सेट किया था 15 सेकंड, आप यहाँ से भी इसे एडजस्ट कर सकते हो अलग अलग टाइमर पे। फिर ये है वॉच फेस, तो आप यहाँ से भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हो। आपको वॉच फेस के बीच में स्वाइप करना है, जिसे सेट करना है उस पर टैप कीजिए। फिर यहाँ पे मेनू व्यू, आपको मिलते हैं दो टाइप के मेनू व्यू। एक होता है हनीकॉम्ब, जैसे आप करोगे हनीकॉम्ब तो यहाँ पे आपको मिलता है इस तरीके से मेन मेनू स्टाइल। अगर आप करोगे लिस्ट व्यू तो आपको मिलेगा ये लिस्ट व्यू। फिर यहाँ पे है DND, vibration, low power mode और फोन कॉल, आप यहाँ से भी इन्हें ऑन ऑफ कर पाओगे। लो पावर मोड मतलब कि बैटरी सेविंग मोड जो हमने देखा था ऐप में। इसके बाद है फोन रिसेट, तो अगर आप करोगे इसे रिसेट तो आपकी वॉच में होंगी तीन चीजें। आपके सभी कॉन्टैक्ट्स हो जाएंगे क्लियर, आपकी जो भी कॉल हिस्ट्री है वो भी हो जाएगी क्लियर और जो कॉलिंग का फीचर है वो भी ऑफ हो जाएगा। इसके बाद है सिस्टम, इसमें आपको मिलेंगे तीन ऑप्शन, रिस्टार्ट करने के लिए, स्विच ऑफ करने के लिए और रिसेट करने के लिए। होम पेज पे अगर आप करोगे स्वाइप राइट तो आपको यहाँ पे मिलेगा क्विक मेनू, ऊपर में शो करेगा टाइम और डेट और वेदर। फिर यहाँ पे आपको शो करेंगे कोई भी 6 ऐप्स जो आपने रिसेंटली यूज किए हैं, तो आपके यूसेज के हिसाब से जो ऐप्स होंगे यहाँ पे चेंज होते रहेंगे और आप वन टैप में इन्हें ओपन कर सकते हो। इस तरीके से आप देख सकते हो। होम पेज पे अगर आप करोगे स्वाइप लेफ्ट तो आपको मिलेंगे अलग अलग शॉर्टकट, जैसे कि पहले है एक्टिविटी मतलब कि आज का डेटा, आज के स्टेप्स, डिस्टेंस और कैलोरी। इसके आगे है स्लीप डेटा, तो आपका स्लीपिंग टाइम और आपके अलग अलग स्लीप स्टेज यहाँ पे शो करेंगे टाइम के साथ। इसके आगे है हार्ट रेट मेजरमेंट, तो आप अपने हार्ट रेट को यहाँ पे कर पाओगे मेजर। मैक्सिमम मिनिमम आज का शो करेगा और अभी फिलहाल कितना आया है और आज का 24 आवर का रिकॉर्ड ग्राफ वाइज शो करेगा। इसके आगे है SpO2 measurement, तो आप अपने ब्लड ऑक्सीजन को मेजर कर पाओगे। अभी फिलहाल कितना है आज का मैक्सिमम मिनिमम यहाँ पे शो करेगा और लास्ट 7 रिकॉर्ड आपको यहाँ पे शो करेंगे ग्राफ वाइज। इसके आगे है वेदर इन्फो, तो अभी फिलहाल कितना वेदर है, आज का मैक्सिमम मिनिमम और आने वाले अगले 5 दिन का मैक्सिमम मिनिमम वेदर शो करेगा ओवरकास्ट के साथ। इसके आगे है फोन कॉल का फीचर, तो जो भी आपने 8 कॉन्टैक्ट्स ऐड किए आपको यहाँ पे शो करेंगे कॉन्टैक्ट्स में। अगर आपको इनमें से किसी भी कॉन्टैक्ट को कॉल करना हो तो आपको उस पर टैप करना है कॉल करने के लिए। फिर ये है डायल पैड, तो आप किसी भी नंबर को यहाँ पे डायल करके कॉल कर सकते हो बड़ी आसानी से, आप देख सकते हो। तो ये है रिसेंट कॉल, आपके पिछले 4 कॉल से यहाँ पे शो करेंगे। अगर आप चाहो तो किसी भी कॉन्टैक्ट पे टैप करके उसे फिर से कॉल कर सकते हो इस तरीके से। इसके आगे है शॉर्टकट को ऐड करने का ऑप्शन, तो आपको प्लस के साइन पे टैप करना है। अगर आपको इनमें से किसी को भी ऐड करना है तो आपको टैप करना है। इस तरीके से आप वन बाय वन सभी को ऐड कर पाओगे।
तो मैंने सभी शॉर्टकट्स को ऐड कर दिया है। अगर आपको इनमें से किसी भी शॉर्टकट को रिमूव करना हुआ तो आपको उस पर लॉन्ग टैप करना है, माइनस के साइन पे टैप कीजिए रिमूव करने के लिए, और अगर आपको रखना है उसे तो बीच में टैप कीजिए। इसके आगे है वर्कआउट मोड। इस वॉच में आपको मिलते हैं 100 से भी ज्यादा वर्कआउट मोड, लेकिन आप यहाँ पे एक साथ प्लेस कर पाओगे 20 वर्कआउट मोड को। तो अगर आपको किसी भी वर्कआउट को यहाँ से रिमूव करके ऐड करना हुआ तो आपको प्लस के साइन पे टैप करना है। तो कोई भी कैटेगरी ओपन कीजिए, जैसे कि मुझे ऐड करना है बॉल स्पोर्ट्स, तो बॉल पे टैप कीजिए और यहाँ पे मैं ऐड करूंगा हॉकी, क्रिकेट, टेबल टेनिस। तो मैंने 4 स्पोर्ट्स को ऐड किया है। अगर आप बैक जाओगे तो आपको ऊपर में यहाँ पे मिलेंगे 4 नए वर्कआउट मोड जो मैंने ऐड किया, आप देख सकते हो। अगर आप 4 नए ऐड करोगे तो नीचे से पुराने 4 रिमूव हो जाएंगे। आप जितने नए ऐड करोगे उतने पुराने नीचे से रिमूव हो जाते हैं। अगर आपको किसी भी वर्कआउट को स्टार्ट करना है तो आपको इस पर टैप करना है वर्कआउट को स्टार्ट करने के लिए। तो यहाँ पे शो होता है वर्कआउट का timer, real time heart rate, kilo calorie energy और आपके स्टेप्स। अगर आप करोगे स्वाइप लेफ्ट तो यहाँ पे आपको मिलता है पोज करने का ऑप्शन, रिज्यूम करने का ऑप्शन और इसे एंड करने का ऑप्शन। अगर आप चाहते हो आपका वर्कआउट डेटा सेव हो तो आपको मिनिमम 1 मिनट के लिए वर्कआउट करना है। इसके आगे है मैसेज सेंटर, आप अपने मैसेज को यहाँ पे रीड कर पाओगे। इसके आगे है Camera Shutter जो हम देख चुके हैं। म्यूजिक प्लेयर है, आपको प्ले पे टैप करना है। प्रीवियस कीजिए, नेक्स्ट। वॉल्यूम को आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। अगर म्यूजिक कंट्रोल आपकी वॉच में काम नहीं कर रहा है तो आपको अपने फोन में म्यूजिक प्लेयर को ओपन करना है। प्ले कीजिए, क्लोज कीजिए, यहाँ पे म्यूजिक प्लेयर काम करेगा। जो म्यूजिक है प्ले हो रहा है मेरी वॉच में, अगर आप चाहते हो फोन में प्ले हो तो आपको जाना है अपने फोन के BT settings में, बी पे लॉन्ग टैप कीजिए और यहाँ पे होगा BSW005, उसके सामने होगा गियर का आइकन, उस पर टैप कीजिए और जो ऑडियो है उसे आपको ऑफ करना है। इसके बाद अगर मैं प्ले करूंगा तो म्यूजिक प्ले होगा मेरे फोन में। अगर आपको फिर से प्ले करना है वॉच में तो ऑडियो को ऑन कीजिए। इस तरीके से आप जो मीडिया आउटपुट है उसे चेंज कर पाओगे इस ऑडियो टॉगल के जरिए। फिर इसके आगे है अलार्म, जो भी आपने अलार्म ऐड किया आपके ऐप में, दाफिट ऐप में यहाँ पे शो करेंगे। आप यहाँ से अलार्म को ऐड नहीं कर सकते, हालांकि आप अलार्म को यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो। इस तरीके से आप देख सकते हो। इसके आगे है गेम, यहाँ पे आपको मिलते हैं 3 इनबिल्ट गेम, 2048, थंडर बैटलशिप और यंग बर्ड। फिर आगे है वॉइस असिस्टेंट, तो आपके फोन में अगर गूगल असिस्टेंट, सीरी या बिक्सबी है तो इसका यूज आप कर पाओगे। आपको टैप करना है, open YouTube.
Opening YouTube.
How is the weather in Mumbai?
Mumbai, Maharashtra, India.
It is mostly cloudy and 26 degrees right now.
Home page पर अगर आप करोगे स्वाइप अप तो आपको मिलेगा मेन मेनू। हम सभी मेनू को ऑलरेडी देख चुके हैं, जो बाकी देखना वो है फाइंड फोन। तो आप इस फीचर के जरिए अपने फोन को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपने फोन को कहीं पे रख दिया है, आपको नहीं पता कहाँ पे रखा हुआ है, तो आप अपने फोन को ढूंढने के लिए इस फीचर को यूज कर सकते हो। आपको इस पे टैप करना है, आपके फोन में रिंग बजेगी। अगर आपका फोन साइलेंट मोड पे होता है फिर भी आपके फोन में रिंग बजेगी। टैप कीजिए फिर से, ऑफ करने के लिए बैक जाइए और एंड में यहाँ पे है अदर, मतलब की सेटिंग्स जो हम पहले ही देख चुके हैं। दोस्तों तो ये था fireboltt lumos smartwatch का फुल सेटअप गाइड। अगर आपको कोई भी सवाल होता है आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।